तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आईटीबीपी के बारे में, जिसमें कि यहाँ पे आईटीबीपी से कांस्टेबल ट्रेडमैन के लिए वैकेंसी को जारी किया गया है, जिसमें कि बार बार सफाई कर्मचारी और गार्डनर के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी किया गया है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट वाइज कितनी वैकेंसी दी गई है, कितना क्वालिफिकेशन होगा, तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो इसमें जो यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं आईटीबीपी से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई है कांस्टेबल ट्रेडमैन के लिए, जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं बार्बर, सफाई कर्मचारी और गार्डनर के पोस्ट के लिए वैकेंसी को जारी किया गया है। और इसमें जो कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसमें जो आपको सैलरी यहाँ पे दी जाएगी, जो कि यहाँ पे इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक आपको यहाँ पे सैलरी दिया जाएगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट वाइज वैकेंसी का डिटेल दिया गया है, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पे दिया है कांस्टेबल बार्बर के लिए, जिसमें कि यहाँ पे टोटल पाँच वैकेंसी दी गई है। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी दिया गया, जो कि यहाँ पे जेंडर वाइज वैकेंसी को यहाँ पे अलग अलग दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे मेल के लिए चार वैकेंसी है और फीमेल के लिए एक वैकेंसी दिया गया है बार्बर में। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया कांस्टेबल सफाई कर्मचारी के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल एक सौ एक पद दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे मेल के लिए जो वैकेंसी दी गई टोटल छियासी और फीमेल के लिए पंद्रह वैकेंसी दिया गया है। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कैटेगरी वाइज वैकेंसी को दिया गया है, तो जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आप यहाँ पे कैटेगरी के अनुसार वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। और इसके बाद लास्ट में दिया गया इसमें कांस्टेबल गार्डनर के लिए, जिसमें कि यहाँ पे टोटल सैंतीस वैकेंसी दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे मेल के लिए बत्तीस वैकेंसी और फीमेल के लिए पाँच वैकेंसी दिया गया है। और इसमें भी यहाँ पे कैटेगरी वाइज अलग अलग वैकेंसी को दिया गया है, जो कि यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं अपने कैटेगरी और जेंडर के अनुसार। और इसके बाद नीचे यहाँ पे डिटेल दिया गया है फॉर्म को फिलअप करने के लिए कितना क्वालिफिकेशन, कितना फीस देना होगा। इसमें कि यहाँ पे दिया गया है जो आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए फ़ीस देना होगा, आप इसमें सौ रुपये का फीस पेमेंट करेंगे। अगर आप जनरल, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हैं तो आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए सौ रुपये का फीस देना होगा। अगर आप फीमेल कैंडिडेट होंगे, एक्स सर्विसमैन, एससी या एसटी होंगे तो आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए कोई भी शुल्क नहीं देना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया एलिजिबिलिटी कंडीशन, जिसमें कि यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है कांस्टेबल, बार्बर और सफाई कर्मचारी के लिए दोनों के लिए यहाँ पे सेम दिया गया है। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा अट्ठारह से पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को भरने के लिए, जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं जो क्वालिफिकेशन होगा आप इसमें मैट्रिकुलेशन क्वालिफाई होने चाहिए। और इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया जब आपका ट्रेड टेस्ट होगा, जो कि यहाँ पे बार्बर या सफाई कर्मचारी का ट्रेड टेस्ट कराया जाएगा, उस समय आप यहाँ पे क्वालिफाई होने चाहिए।
तो यहाँ पे आप फॉर्म को भर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया कांस्टेबल गार्डनर के लिए, इसके लिए जो आपका एज लिमिट होगा अट्ठारह से तेईस ईयर दिया गया है। और इसके लिए जो आपका क्वालिफिकेशन होगा आप इसमें टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस होगा गार्डनर में, तो आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास टू ईयर का एक्सपीरियंस नहीं होगा तो आपके पास वन ईयर का आईटीआई होना चाहिए, प्लस आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होगा गार्डनर में, तो भी आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। या तो आपके पास टू ईयर का डिप्लोमा होगा गार्डनर में, तो यहाँ पे आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इन तीनों में से कोई एक आपके पास क्वालिफिकेशन होगा तो आप यहाँ पे गार्डनर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और बार्बर और सफाई कर्मचारी के लिए केवल आप टेंथ पास होंगे तो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया है जो आपको इसमें फॉर्म फिलअप करना होगा, केवल आप इसमें ऑनलाइन मोड से फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नीचे यहाँ पे डिटेल दिया गया है कब से यहाँ पे फॉर्म फिलअप किया जाएगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं जो फॉर्म फिलअप करना स्टार्ट होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार चौबीस से ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा। और जो लास्ट डेट होगा फॉर्म फिलअप करने के लिए आप इसमें छब्बीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसका जो आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा, जिसमें कि आपका PT PST written examination trade test कैसे होगा, उसकी जानकारी के लिए जब इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा उसमें आपको जानकारी मिल पाएगी। अभी यहाँ पे आईटीबीपी से शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां से जाकर के आप कंप्लीट जानकारी को चेक कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।